पी निता सूरज चवांड ने शिकायत की थी कि निलेश राणे ने शरत पवार के दाउद इब्राहिम से संबंदों के आरूप लगाए हैं मुंबई के आजाद मैदान पुलिस स्टेशन में ये मामला दर्ज किया गया है ये मामला दर्ज किया गया है आपको ये भी बता दे कि IPS रश्मी शुकला फोन टैपिंग केस में पूर्व सीम 25 उद्दव सरकार की रडार पर हैं आज मुंबई पुलिस उनसे घर जाकर बयान दर्ज करेगी और इससे पहले परणवीस को ठाने पहुच कर बयान दर्ज कराने का नोटेस दिया गया था शिवानी हमारे साथ जड़े हुई है शिवानी हर रोज कुछ नया देखने को मिल रहा है महराष्ट की राजनीती में जी बिल्कुल देखिए अगर बात की जाए फिलहाल नितेश राने और निलेश राने के खिलाफ इस F.I.R. की तो हाल ही फिलहाल में हमने देखा था कि किस तरह से नवाब मली का जो केस है वो दाउद से लिंक होकर E.D. की डेड और फिर उनकी E.D. कस्टरी और उनके बाद उनकी जुडिशल कस्टरी हुई और इसी पीच में नारांद राने के बेटों ने इल्जमात लगा है की शरत पवार की दाउद इब्राहीम और उनके जो क्लोजेज हैं उन लोगों से लगाता संपर्क है उन लोगों से वो भी कॉन्टैक में है जिसके आधार पर ही यह जो फ्रेश F.I.R. है एंसीपी के युवा मोर्चा के एक जुनेता है उन्होंने दर्ज की है धारा 122, 153A और 5051 के तहरत ये मामला दर्ज हुआ है साथ आपको बता दे कि इस पर एंसीपी की ये प्रतिक्रिया कहती है कि सीधे सीधे उनके निताओं पर BJP वार कर रही है और नारान जाने की फामली एक्टिवली इस चीज में काफी जादा इन्वाल्व है वहीं जिस तरह से हम जिक्र कर रहे थे देवेंद्र पढ़नविस का भी तो देवेंद्र पढ़नविस ने भी कुछ दिनों पहले ही इस बात का खुलासा किया था कि कैसे जो शिवसेना है या जो पूरी MBA की सरकार है अपने सरकारी वकीलों से सजेशन ले लेकर विपक शियानी की BJP के निताओं को टारगेट कर रही है तो फिलहाल अब जब ये F.I.R. दर्ज हो चुकी है दोनों ही भाईों को जाकर फुलिस टेशन में अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर राना होगा हाला कि अब तक पुलिस टेशन द्वारा समन दोनों को इशू नहीं किये गए है लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि जिस तरह से दाओद कनेक्शन को लेकर पहले शहरत पवार का अफिलाल इसमें नाम आ रहा है जिसको लेकर अलरी नवाब मलिक जेल के हवालातों के पीछे हैं तो ये कही न कहीं मुश्किले बढ़ाएगा पूरी M.V.A. सरकार के लिए जवाब देही के दौर पर शुक्रिया शुवानी आपका मारे साथ चुड़ने के लिए